अमेर की बहनों और भाईयों आपके इस इसनेपून और जोड़ार स्वागत से मेरा हिरदय आपार हर्ष से भर गया है मैं आपको दुनिया के सबसे पौरानिक भिख्छों की तरफ से धनेवाद देता हूं मैं आपको सभी धर्मों की जन्मी की तरफ से धन्यवाद देता हूँ और मैं आपको सभी जाती सम्प्रदाय के लाखो करोणों हिंदुओं की तरफ से धन्यवाद देता हूँ मेरा धनिवाद उन वक्ताओं को भी जिन्हों ने इस मन्च से यह कहा कि दुनिया में सहनशीलता का विचार सुदूर पूरब के देशों से फैला है मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जिसने दुनिया को सहनशीलता और सार्व भौमिक स्विकृती का पाट पढ़ाया है हम सिर्व सार्व भौमिक स्विकृता में ही विश्वास नहीं रखते बलकि हम विश्व के सभी धर्मों को सत्य के रूप में स्विकार करते हैं मुझे गर्व है कि मैं एक ऐसे देशते हूँ जिसने इस धर्ती के सभी देशों के सताय गए लोगों को शरंड दी है मुझे यह बताते हुए गर्व हो रहा है कि हमने अपने हिदे में उन इसराइलियों की शुद्धतम इसमितियां बचा कर रखी है जिनके मंदिरों को रोमनों ने तोड़ तोड़ कर खंडहर बना दिया और तब उन्होंने दक्षिर भारत में शरंड ली मुझे इस बात का गर्व है कि मैं एक ऐसे धर्म से हूँ जिसने महान पार्शी देश के अवशेशों को शरंड दी और अभी भी उन्हें बढ़ावा दे रहा है भाईयों मैं आपको एक श्लोग की कुछ पंक्तियां सुनाना चाहूंगा जिसे मैंने बच्पन से इसमरण किया और दोहराया है और जो रोज करोडों व्यक्तियों द्वारा हर दिन दोहराया जाता है जिस तरह विभिन धाराओं की उत्पत्ति विभिन श्रोतों से होती है उसी प्रकार मनुष अपनी इच्छा के अनरूप अलग-अलग मार्ग चुनता है वो देखने में भले सीधे सादे या तेड़े मेड़े लगें पर सभी भगवान तक ही जाते है वर्तमान सम्मेलन जो की आज तक की सबसे पवित्व सभाओं में से है स्वयम में गीता में बताये गए एक सिध्धान का प्रमाण है जो भी मुस्तक आता है चाहे किसी भी रूप में मैं उस तक पहुशता हूँ सभी मनुष विभिन मार्गों पे संघर्ष कर रहे हैं जिसका अंत मुझ में है सामप्रदाइक्ता, कटर्ता और इसके भयानक वन्शज, हट धर्मिता, लंबे समय से प्रित्वी को अपने शिकंजे में जकड़े हुए है इन्हों में प्रित्वी को हिंसा से भर दिया है कितनी बार ही ये धर्ती खून से लाल हुई है कितनी ही सभिताओं का विनाश हुआ है और कितने बेश नश्ट हुए है अगर ये भयानक राक्षस नहीं होते तो आज मानों समाज कहीं जादा उन्नत होता लेकिन अब उनका समय पूरा हो चुका है मुझे पूरी उम्मीद है कि आज इस सम्मेलन का शंखनाद सभी हर धर्मिता हर तरह के क्लेश चाहे वो तलवार से हो या कलम से और हर एक मनुष्य जो की एक ही लक्ष की तरफ बढ़ रहे है के बीच की दुर्भावनाओं का विनाश करेगा